हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका कक्षा सातवीं गणित के इस वीडियो लेक्चर में। आज हम प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न नंबर छः और सात के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि प्रश्न नंबर छः क्या है। तो यहाँ पर क्या बोलता है, क्या निम्न परिमेय संख्याओं के जोड़े तुल्य परिमेय संख्या को प्रदर्शित करते हैं, कारण सहित समझाइए। तो यहाँ पर हमें क्या दिया है, प्रश्न दिया है, ठीक है। पहला जोड़ा दिया है नौ बटे ग्यारह और उसके बाद नौ धन तीन बटे ग्यारह धन तीन, और दूसरा जोड़ा दिया है पाँच बटे सात और पाँच ऋण दो बटे सात ऋण दो। देखो इसको दो तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। एक तो इनके जो जोड़े दिए हैं उनमें प्रत्येक का सरलतम रूप ज्ञात कर सकते हैं, और यदि सरलतम रूप बराबर है तो ये तुल्य परिमेय होंगे, यदि सरलतम रूप बराबर नहीं है तो ये तुल्य परिमेय नहीं है। और दूसरा फंडा ये है कि यदि हम किसी परिमेय संख्या के अंश और हर में समान संख्या को जोड़ते हैं या घटाते हैं तो हमें एक नई परिमेय संख्या प्राप्त होती है, आपको तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त नहीं होती है। तो इस फंडे के हिसाब से, इस नियम के हिसाब से ये जो है कि तुल्य परिमेय नहीं है, आप जो है कि इसमें डायरेक्टली लिख सकते हो। लेकिन चूंकि यहाँ पर कारण सही समझाइए बोल रहा है तो हम क्या करेंगे, इसके सरलतम मान ज्ञात करेंगे, और यदि इसके सरलतम मान समान हुए तो ये तुल्य परिमेय होंगे, यदि सरलतम मान समान नहीं हुए तो ये तुल्य परिमेय नहीं होंगे। तो चलिए आगे इसको अपन सॉल्व करते हैं। तो चलिए यहाँ पर क्या करते हैं, अपन हल लिखते हैं, और यहाँ पर जो पहला नंबर का है उसको अपन सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। इसलिए क्या कर दिया मैं यहाँ पर पहला लिख दिया है ना, और फिर इस जोड़े को अपन क्या करते हैं, लिख लेते हैं इस तरीके से, जिस तरीके से दिया है ना उसी तरीके से क्या करना है यहाँ पर लिख लेना है। उसके बाद देखिए मैं क्या लिख रहा हूँ, नौ बटे ग्यारह का सरलतम रूप, नौ बटे ग्यारह का सरलतम रूप क्या हो जाएगा, नौ बटे ग्यारह का सरलतम रूप नौ बटे ग्यारह ही होगा, क्योंकि देखो यदि मैं इसको किसी भी संख्या से काटना चाहूँ तो ये नौ है और ये ग्यारह है, है ना, तो ये आपस में नहीं कटेंगे भाई। ये ग्यारह क्या है आपकी अभाज्य संख्या है, है ना, ये सिर्फ ग्यारह से भाग जाएगी, ठीक है, और ये नौ तो ग्यारह से भाग जाएगा नहीं, तो इसका सरलतम रूप क्या हो जाएगा, नौ बटे ग्यारह हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर क्या दिया है हमें, नौ धन तीन बटे ग्यारह धन तीन, तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, देखो नौ धन तीन मतलब हो जाता है बारह, ठीक है, और ग्यारह धन तीन मतलब हो रहा है चौदह, है ना, और इसका जो सरलतम रूप है क्या हो जाएगा देखते हैं, बारह, हम्म थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है, बारह बटे चौदह का सरलतम रूप।
क्या हो जाएगा बताओ। देखो ये जो बारह और ये आपका क्या है चौदह है, ये किससे भाग जाएगा, दो से जाएगा, है ना। कैसे जाएगा देखो, दो छक्के बारह, दो सत्ते चौदह, है ना, जाएगा कि नहीं। तो इसका सरलतम रूप क्या हो जाएगा, छः बटे सात हो जाएगा, इस तरीके से। अब ध्यान दो, नौ बटे ग्यारह का जो सरलतम रूप है वो नौ बटे ग्यारह है और इसका जो सरलतम रूप है क्या है, छः बटे सात है। तो ये दोनों जो है कि बराबर नहीं है। ओके, तो अपन क्या लिखेंगे इसको, नौ बटे ग्यारह is not equal to नौ धन तीन बटे ग्यारह धन तीन। यहाँ पर क्या लिखोगे, अतः लिखोगे। ओके, देखो दोनों के जो सरलतम मान है वो अलग अलग है, है ना। तो उस बेसिस पे आप क्या लिख सकते हो, नौ बटे ग्यारह is not equal to नौ धन तीन बटे ग्यारह धन तीन। ठीक है, तो इस तरीके से अपन लिखेंगे, है ना। अतः नौ बटे ग्यारह एवं नौ धन तीन बटे ग्यारह धन तीन तुल्य परिमेय नहीं है। इस तरीके से आपको क्या करना है, लिखना है। तो देखो यदि आपको एक एक चीज़ को स्पष्ट करके लिखने बोलता है तो क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से लिखना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन यदि आपको इसी क्वेश्चन को डायरेक्टली पूछ रहा है कि आप बताओ कि ये तुल्य परिमेय है कि नहीं है, कहीं पर आपको सिर्फ टीक लगाना है, ठीक है, तो आपको क्या देखना है, देखो यदि अंश और हर में कॉमन संख्या को जोड़ रहे हो, है ना, कॉमन संख्या को क्या कर रहे हैं यहाँ पर जोड़ रहे हैं, तो ऐसे में आपको नई परिमेय संख्या प्राप्त होती है, इसलिए ये जोड़ा जो रहेगा वो तुल्य परिमेय नहीं होगा। अब जो है कि हम जो ये सेकंड वाला जो जोड़ा है उसका भी जो है कि ये एग्जामिन कर लेते हैं कि ये वाला तुल्य परिमेय है कि नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, हल लिख लेता हूँ। ठीक है, और फिर अपन सेकंड वाले को सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पर सेकंड लिख लेते हैं, और फिर जो संख्याएं दिया है ना उसको भी इस तरीके से हम क्या करेंगे, लिख लेंगे। ओके, अब क्या करेंगे, देखो पहले क्वेश्चन को किए थे ना उसी तरीके से पाँच बटे सात का तुल्य परिमेय। चलिए हम क्या करते हैं, सेकंड नंबर का जो जोड़ा दिया है उसको भी हम ये पता लगाते हैं कि ये वाला तुल्य परिमेय है कि नहीं है। वैसे अपन को पता है यार कि यहाँ पर जो है कि अंश और हर में एक समान संख्या को हम क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, ऐसे स्थिति में हमको नया तुल्य परिमेय प्राप्त होगा। लेकिन फिर भी यदि आप जो है कि इसको लिखोगे नहीं, सिर्फ बोल दोगे तो थोड़ी न काम चलेगा। कोई भी उत्तर को सही तरीके से लिखना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। तो अपन क्या करते हैं, ऐसे हल लिखते हैं और फिर डैश करेंगे, और चूंकि सेकंड नंबर को सॉल्व करने वाले हैं इसलिए सेकंड नंबर डालेंगे, और उसके जो अंक या जोड़े हैं उनको हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख लेंगे। ओके, इस तरीके से।
यदि आपके क्वेश्चन पेपर जिसमें आप उत्तर देने वाले हैं ना, उत्तर पुस्तिका, उसमें ज़्यादा जगह नहीं है तो ये वाला जो पार्ट होता है उसको लिखने की ज़रूरत नहीं होती। ओके, तो जैसे जैसा कॉपी किताब है, जितना जगह है उसके हिसाब से लिखा जाता है, तो इस चीज़ को आपको समझना चाहिए। अब क्या करेंगे, देखो पाँच बटे सात का सरलतम सरलतम रूप, देखो इसका सरलतम रूप क्या है, पाँच और सात दोनों जो है कि किसी भी दूसरे कॉमन संख्या एक के अलावा भाग जाने वाला नहीं है, तो इसका सरलतम रूप क्या हो जाएगा, पाँच बटे सात ही हो जाएगा। ठीक है, अब पाँच ऋण, देखो पाँच में से दो घटाओगे तो तीन आएगा, सात में से दो घटाओगे तो पाँच आएगा, है ना। और इसका जो है कि सरलतम रूप क्या होगा, तीन बटे पाँच का सरलतम रूप, क्या बे बैल, तीन बटे पाँच का सरलतम रूप क्या हो जाएगा, तीन बटे पाँच ही मिलेगा। ठीक है, अब ध्यान दो, यहाँ पर पाँच बटे सात है, यहाँ पर तीन बटे पाँच है, दोनों जो है कि बराबर नहीं है, इसलिए अपन क्या लिखेंगे, अतः पाँच बटे सात इज नॉट इक्वल टू तीन बटे पाँच। ठीक है, और फिर आप लिख सकते हो अतः पाँच बटे सात एवं पाँच ऋण दो बटे सात ऋण दो तुल्य परिमेय नहीं है। क्या लिखेंगे, तुल्य परिमेय नहीं है। इस तरीके से इसका आंसर को हमको क्या करना है, कंप्लीट करना है। ठीक है, अब जो है कि सातवां नंबर का प्रश्न को देखते हैं।